और लखनऊ में चौथे चरण में आज वोट डाले जा रहे हैं। कैबिनेट मंत्री Mahender Singh ने भी अपना वोट कास्ट किया और वोट डालने के बाद उन्होंने akhilesh yadav पर जमकर निशाना साधा।
वोटिंग बढ़ रही धीरे धीरे, चौथा चरण है, उत्साह भी बढ़ रहा है।
बहुत तेजी के साथ उत्साह बढ़ रहा है। अब तो ऐसा लग रहा है भारतीय जनता पार्टी की सुनामी चल रही है, लहर चारों तरफ है। हर किसी के मन में इच्छा है कि हम योगी जी की सरकार फिर से बनाएं, डबल इंजन की सरकार जिससे उत्तर प्रदेश नंबर 1 का राज्य बने, $1 ट्रिलियन इकोनॉमी के जो संकल्प है योगी जी का वो पूरा हो, साथ साथ एक्सप्रेस पे जिसमें से कुछ बन करके तैयार हो गए, जो बन रहे हैं उनको तेज़ी से हम लोग पूरा करें। 33 मेडिकल कॉलेज बन गए, सभी जिलों में मेडिकल कॉलेज का संकल्प भी पूरा हो, बहन बेटियां सुरक्षित रहें, कानून का राज्य स्थापित हो, तिथि और त्यौहार पर इसी तरीके से अमन और शांति का वातावरण हो, कांवरिया निकलते रहें, पुष्प वर्षा होती रहे, भगवान श्री राम का भव्य मंदिर बने, बाबा विश्वनाथ का कॉरिडोर तैयार हो, राम सर्किट, बौद्ध सर्किट, जैन सर्किट के सर्किट का निर्माण हो। और इन सब चीज़ों के लिए उत्तर प्रदेश की जनता जनार्दन आगे आगे है और वो कमल वाले खाने के बटन लोग तेजी से दबा रहे हैं और 350 के पार हम जाएंगे। फिर सरकार
akhilesh yadav कह रहे हैं कि हर चरण के बाद की बीजेपी के बूथ पर भूत नाचेंगे।
अखिलेश जी के सर पर भूत सवार ही हो गया है, क्योंकि उनको और कुछ दिखाई नहीं पड़ रहा है और इसलिए जनता जनार्दन ने उनको अब भूत बना दिया है। और आगे 10 मार्च के बाद उनको केवल अभी से भूत दिखने लगा है और वो डर उनके अंदर इस तरीके से समा गई है कि जिसका अंदाज़ा आप नहीं लगा सकते हैं। और सब निश्चित रूप से उनके सपने में भूत आ रहे हैं और ये भूत उनके सर पर नाच रहे हैं और इसलिए वो भूत भूत चिल्ला रहे हैं।
सपने में भूत आ रहे हैं क्या बीजेपी के?
इसीलिए कल का मुहावरा आपने सुना होगा, देखा होगा कि क्या बोल रहे हैं, टूट पटांग मंचों के माध्यम से भी अब बोलना उन्होंने शुरू कर दिया। और इसीलिए मैं आपसे कहना चाहूँगा कि जनता जिसके साथ है, विजय उसके हाथ है।
तो ये आपने सुना क्या कहना है कैबिनेट मंत्री डॉक्टर Mahender Singh का। साफ तौर पर कह रहे हैं कि akhilesh yadav को सपने में भी भूत नजर आ रहे हैं और इसीलिए वो भूतों की बात कर रहे हैं। साथ ही साथ ये भी कह रहे हैं कि बीजेपी स्पष्ट बहुमत 2022 के चुनाव में प्राप्त करेगी और 10 मार्च को जब नतीजे आएंगे तो सीटें 350 के पार होंगी। कैमरा जितिन के साथ अनुभव शुक्ला, ABP Ganga, लखनऊ।